कि अगर आपके यह जो पोजिशन होल्ड है तो आप लिया क्या हो सकता है कि आप इस पोजिशन को एकजीट आप पर करना चाहिए या फिर कल मार्किट जो है काफी बढ़िया से गैप डॉपन होने के साथ-साथ पीई वालों को काफी बढ़िया सा प्रॉफिट डे सकता है उसके साथ में जो आपका exit point होता है वो कहाँ पर होना चाहिए अब देखिए market ने किया किया है market उपर दो गया है लेकिन यहाँ पर confusion भी definitely generate करने वाला है अब वो confusion कैसे generate करने वाला है वो थोड़ा हम समझने की कोशिश करते हैं अगर आप यहाँ पर देखोगे तो market क्या कर रहा है continuously उपर गया और यहाँ पर market देखो निचे आने की कोशिश कर रहा है अब यह देखो यह जो candles थे ना यह कौन सी candles है अच्छा कासा है hammer candles है अब hammer candle के हिसाब से अगर आप देखोगे तो most possibly market को उपर जाना चाहिए लेकिन market ने उपर न जाते हुए सीधा निचे आ गया अगर market यह से निचे आ रहा है तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि markets के अंदर जितने भी लोगों ने CE entry किया होगा उन सब का पहले तो अभी loss होगा ठीक है अब अगर इनका loss होगा तो फिर market कौन सी जगे पी जाएगा वो में आपको भी बताने वालो उसके साथ में अगर आपने अभी तक हमारा free वाला telegram channel joining नहीं किया तो यहाँ पर आकर यहाँ पर जो सबसे important चीज अभी हमारे लिए होने वाली है वो होगे levels तो important level कौन से है तो सबसे पहले चीज 54 0 97 ठीक है अगर इस level से नीचे रहता है markets और इस level से अगर नीचे बनने की कोशिश करता है तो फिर हम क्या कर सकते है यहाँ पर definitely हम एक चीज़ follow कर सकते है वो है क continuous में अगर market downfall का momentum दिखाता है तो हम उस profit को यहाँ पर book कर सकते है मतलब के इस case में हम sales side में जा सकते है या फिर हम नया PE का entry बना सकते है अब आपके लिए बहुतरिन option क्या है आप buyer हो या फिर आप seller हो उस accordingly आप यहाँ पर entry या exit प्रैन करोगे ठीक है तो वो चीज़ आपको follow करना है अब उसके साथ में जैसे market अगर आप देखोगे तो continuously उपर का market की और जैसे होते हैं तो market क्या करता है यह से थोड़ा बहुत नीचे आता है उपर जाते नीचे आते उपर जाते अब ऐसे एसे करते हुए market थोड़ा सा उपर जाता है ठीक है अब देखें जैसे मैंने आपको बताया था कि जो 97 वाले important levels था उसके नीचे अगर market जाते तो काफे बड़ी क्यास पास था 10310 अब यहां से लेकर कि यहां तक जो markets है लगबक 75 points है आपको चाहिसे देखना में छोटा लग रहा होगा लेकिन अगर आप यहां पर देखते हो इस direction से देखते हो तो यह देखिए यहां पर आपको समझ में आ जाएगा अब यहां पी जो trapping वाला momentum था वो यहां से उपर कर trade plan करने का logic क्या है यहां से उपर कर trade plan करने का logic यह ही है कि यह hammer candle था यहां से उनका entry हुआ था सेकेंड उनका trapping moment यहां पर जनेट हुआ जब market यहां से 110 से लेकर के market सीधर downfall कर गया सीधर 40 तक गया अभी 110 से 40 यान कि लगभी 70 points का profit से ठीक है अगर आप यहां पर markets के अंदर entry भी करते हो तो आपको options के अंदर 50 points का आसपास का profit है वो मिल चुका होगा अगर आपके पास म 200 या फिर 100 वाला PE का option अगर रहेगा तो ठीक है तो इसलिए मिना बताया था कि आगर आपके पास में CE का position holding में है कौन सा? CE का position holding में है तो आप लोग देने वाले है PE लोग को profit day go up क्योंकि आपका CE जो आएगा loss में and यह लायू market में आपका CE loss में चले गया उसके बाद में ज अगर आप उसके अंदर trade करना ही जाते हो तो आपको उसके अंदर lieum market को समझ करके trade करना है अब जिसे market है पर नीचा आने की कोशिश कर रहे है अब यहापे बहुत लोग क्या करेगे अपना downside का trade initiate करेगे कौन सा? downside का अब वो downside का trade है पर लेने की अगर कोशिश कर रहे है तो इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब यह हो जाता है कि कहीना कई वहापे confusion वाला moment आएगा अगर वहापे confusion वाला momentum आता है तो फिर market वापस एक बार वहापे trap करने के लिए ready हो सकता है तो इसलिए हमें वहापे confusion वाले moment को avoid करना है एंड अगर कुछ important चीज़ी रहती है तो वह आपको हमारी free wallet channel में update मिल जाएगा ठीक है और इसके साथ में हमारा premium channel भी है तो आज भी हमने premium channel में update किया तो आपको यह profit मिला होगा अगर आपने ज्यादर time तो खोल किया होगा तो आपको आपको इस management के साथ में उस और उसके साथ में इसके अंदर अभी कल के लिए जो है expiry वारा trade भी आपको वहाँ पर देखने मिल सकता है कि expiry के दिन कौन साइन कहां पर entry मिलेगा तो आपका profit ज्यादा increase होगा वो भी आपको वहाँ पर देखने मिल सकता है upper side में and downside levels के आसपास तो दोनों के लिए आपको समझना पड़ेगा इसके लिए अगर आप यहाँ पर देखने की कोशिश करोगे तो आपको समझ में आएगा कि जो nifty 50 है वो continuously क्या कर रहे है यहाँ पर थोड़ा सा उपर गया and फिर धीर धीर नीचे आया and वापस से उपर जाने की यहाँ पर कोशिश कर रहे है इसका मतलब आपका से उपर ने जा रहे नीचे से भी नीचे नीचे नहीं जा रहे मतलब मालगे क्या कर रहे है सडवे मॉफ कर रहे है diferenta मा caucus करें तो इसका मतलब यह हो जाता है कि market के अंदर confession है अगर यह confusion है तो फिर आप क्या करोगे यह बल ने निम मोमेंट में क्या आप यहाब देहन दीज़ेगा गई जो कुविक टेडिंग होते हैं ना तो कुविक टेडिंग के हिसाब से अगर हम देखे तो यहाँ पर आपके लिए भेतरी लेवल्स रहेगे मतलब अगर 920 के नीचे माकेट निकलते हैं तो भेतरी से टागेट्स आपको 890 तक मिल सकते हैं अब यहाँ हैं काफी बड़ा टागेट हैं तो आप उसे जली जो है अचिवमेंट कर सकते हो इसीलिए बुटिंग कर सकते हो वह भी कुविक टेड में आपको मिल सकते है तो कुविक टेड़ अगर आपको अचिविमेंट होता है तो डेफिनिटल आप वहाँ पर उसका एंजॉयॉयमें यहाँ पर फिलाल ट्रापिंग वाला मॉमेंटम बहुत जाला बन रहा है बहुत जादा टाइम से मार्केट का करें ट्राप करेंगे कोशिश कर रहा है अब देखने वाली बात यह है कि पीई होल्डिंग वालों को काफी बड़िया प्रॉफिट मिल सकता है जिसने भी सीई होल वाले टेलिग्राम चैनल में जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा यह है टोटली टोटली फ्री वाले टेलिग्राम चैनल बैंक नेफ्टी ऑप्शन टेड तो यहाँ पर आकर कि आप जोईन कर सकते हो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्